केंद्रीय विद्यालय संगठन के द्वारा आयोजित की गई KVS PRT टीजीटी पीजीटी 2023 की जो ऑनलाइन परीक्षा हुई है, वो अपने आप में विवादित थी क्योंकि बहुत सारे इसमें अनियमितताएँ देखने को मिली थी। सैकड़ों किलोमीटर दूर बैठा अभ्यर्थी रिमोट पर एक्सेस लेकर के दूसरे अभ्यर्थी का पेपर सॉल्व कर रहा था। इसके अलावा बहुत सारी जो डेटा थे वो केवीएस संगठन के द्वारा छुपा लिए गए थे, जैसे कि कितने अभ्यर्थी परीक्षा में सम्मिलित हुए। इसके अलावा जो फाइनल आंसर की था वो तक नहीं जारी किया गया, डायरेक्ट रिजल्ट जारी किया गया। उसमें भी पहले केवल शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट का डेटा जारी किया जाता था, फाइनल कट ऑफ नहीं जारी किया जाता था। लेकिन अभ्यर्थियों के दबाव के बाद से अब धीरे धीरे ही सही, लेकिन जो केवीएस संगठन है वो डेटा को धीरे धीरे डिस्क्लोज करने लगा है। इसी के क्रम में अभ्यर्थियों ने आरटीआई के माध्यम से ये डेटा मांगा था कि जो विभिन्न पद के लिए अभ्यर्थी परीक्षा में सम्मिलित हुए थे उनका आंकड़ा दीजिए। इसके क्रम में आरटीआई के जवाब में केवीएस ने यह उत्तर दिया है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। यहाँ पर सीरियल नंबर तीन और चार के लिए प्रश्न पूछा गया था कि प्राइमरी टीचर के लिए कितने अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग सब सभी कैटेगरी का आंकड़ा। ईडब्ल्यूएस में कुल इक्यावन हज़ार तीन सौ तिरानवे अभ्यर्थियों ने परीक्षा में सम्मिलित हुए थे। और ओबीसी एनसीएल यानी नॉन क्रीमी लेयर ओबीसी के से संबंधित अभ्यर्थी दो लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस अभ्यर्थी परीक्षा में सम्मिलित हुए थे। एससी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक लाख बारह हज़ार आठ सौ अभ्यर्थी का एडमिट कार्ड जारी किया गया था। यहाँ पर जो एडमिट कार्ड जारी हुए हैं उनका संख्या ये दिया गया है। इसी प्रकार से एसटी का आप देख सकते हैं पंद्रह हज़ार पचास अभ्यर्थियों का एडमिट कार्ड जारी किया गया था। अनरिजर्व कैटेगरी का आप देख सकते हैं एक लाख उनहत्तर हज़ार छः सौ छिहत्तर अभ्यर्थी अनरिजर्व कैटेगरी से थे और टोटल मिला दिया जाए तो पाँच लाख संतानवे हज़ार चार सौ चौवालीस अभ्यर्थी आवेदन किए थे KVS PRT में। एक तरीके से इनके लिए एडमिट कार्ड जारी हुआ था। तो बहुत बड़ी संख्या नहीं बोली जाएगी क्योंकि पूरे देश भर के अभ्यर्थी इस KVS PRT के लिए आवेदन किए हुए थे और उसमें भी केवल छः लाख के आसपास आंकड़ा होना कहीं ना कहीं बहुत कम आंकड़ा दिखाता है। ये इस वजह से भी था क्योंकि एज लिमिट इसमें कम होती है। अन्य जो राज्यों के द्वारा जो भर्तियाँ आयोजित की जाती है उसमें आप देखेंगे कि एज लिमिट जनरल के लिए चालीस होता है और रिलैक्सेशन पाँच साल तीन साल का अलग से ओबीसी और एस सी को दिया जाता है। तो इस वजह से उसमें एज बार ज़्यादा होने की वजह से ज़्यादा कैंडिडेट आ जाते हैं, लेकिन KVS PRT में एज लिमिट तीस होता है जनरल के लिए, तो पीआरटी के लिए स्पेशली मैं बात कर रहा हूँ। तो इस वजह से यहाँ पर बहुत सारे अभ्यर्थी एज की वजह से छट जाते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर सेंट्रल लेवल का शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि सीटेट मांगा जाता है, तो बहुत सारे अभ्यर्थी सीटेट नहीं क्वालिफाई होते हैं, स्टेट लेवल का टेट क्वालिफाई होते हैं, वो भी इसमें छट जाते हैं, इसलिए आंकड़ा आपको इतना कम देखने को मिल रहा है। उत्तर प्रदेश की शिक्षक भर्ती आई थी तो इसके आसपास यहाँ पर केवल उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थी थे और ये पूरे देश भर के अभ्यर्थी मिलाकर के पीआरटी में लगभग छह लाख के आसपास आवेदन किए हुए हैं। तो ये दबाव में ही सही, लेकिन केवीएस के द्वारा आरटीआई के जवाब में ये आंकड़ा प्रस्तुत किया गया कि KVS PRT में कितने अभ्यर्थियों के एडमिट कार्ड जारी हुए हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।